ये सोचा हमारी संपत्ति तो हमारे दोनों बेटे हैं, इन्हीं के साथ किसी के भी साथ साथ समय काट लेंगे। और हमें क्या पता था कि भाई सास के रूप में एक नौकरानी चाहिए थी, वो रह जाए और Sasur चूँकि अपाहिज हो गए तो वो चले जाएँ जिन्होंने सारी ज़िंदगी कमा के दिया। जज साहब की बेटी को ये पसंद नहीं था कि भाई मेरे जो सास Sasur हैं, मतलब महीना डेढ़ महीना ही शादी को बीता होगा, अच्छी शादी की उन्होंने, जी भर के की।
जज साहब की लड़की ने अपने सास Sasur को वृद्धाश्रम पहुंचा दिया।
वो आज भी लटका हुआ है, वो उस हाथ को ऐसे उठा के रखते हैं, ऐसे ही उठा के, उस हाथ से कुछ कर नहीं सकते। तो तब देखिए बहू कहती है कि आप कहाँ जा रही हैं? तो बोली मैं तो इनके साथ जा रही। बोली आप क्यों जा रही हैं, आपको थोड़ी मैं मना कर रही हूँ, आप रहो यहीं पे ही, और अब पापा के बस की नहीं है कुछ भी काम करना तो ये चले जाएंगे वृद्धाश्रम।
दोस्तों, हमारे सभ्य समाज में कई बार ऐसे किस्से कहानियां निकलकर सामने आ जाते हैं जिन पर बेहद अफसोस होता है, और अफसोस तब और भी ज़्यादा होता है जब यह मालूम चलता है कि प्रगतिशील समाज का हिस्सा बने लोग भी कई बार ऐसी हरकतें कर जाते हैं जो सभ्य समाज के लिए अच्छी नहीं होती। आज की जो कहानी आपको मालूम चलने वाली है वह उसके तीन चार प्रमुख किरदार हैं। एक है बुजुर्ग दंपत्ति और बुजुर्ग दंपत्ति के बेटे जो कि दोनों ही गवर्नमेंट ऑफिसर हैं। इससे भी बड़ी बात यह है कि जो उनकी पुत्र वधू है, पुत्र वधू एक जज साहब की बेटी बेटी हैं। बावजूद इसके उस बुजुर्ग दंपत्ति को वृद्धाश्रम में रहना पड़ता है। यही सबसे बड़े अफसोस की बात है। मेरे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं Atul Sharma जी। अतुल जी, स्वागत है आपका। ये जो मामला जब मुझे मालूम चला कि जो पुत्र वधू हैं वो तो सब जज साहब की लड़की हैं और जज साहब की लड़की ने अपने सास Sasur को वृद्धाश्रम पहुंचा दिया,
देखिए बड़े अफसोस की बात तो ये है कि वो माता पिता हैं बिल्कुल अनपढ़, एकदम अंगूठा टेक, और उन्होंने इतनी मेहनत की, मजदूरी की, मजदूरी करके शहर में आए अपने बच्चों को केवल पढ़ाने लिखाने के खातिर कि ताकि मैं अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा दे सकूं, वो मेरी तरह मजबूर मजदूर ना बन के रह जाएं। और उन्होंने यहाँ के एक ठेकेदारी लगभग शुरू कर दी और जी पढ़ाया, अच्छी एजुकेशन दी।
बच्चों को पढ़ाया।
एक पीडब्ल्यूडी में इंजीनियर हैं, दूसरे एफसीआई में हैं और अच्छी खासी दोनों बेटे दोनों बेटे बढ़िया पोस्ट पे हैं।
तो दोनों बेटे इंजीनियर।
और बड़े की शादी हो गई तो वो छोटे में रहने लगे। दोनों बच्चों, बड़ी बात यह है कि दोनों बच्चों को मकान बना के दिए और उन्हीं बच्चों के नाम कर दिए कि भाई ठीक है हम इनके लिए बना रहे हैं। और उसमें पहले वो बड़े बेटे के साथ रहते थे, फिर बड़े की शादी हो गई तो छोटे के पास आ गई कि अनमेरिड है, अभी हम इसकी जिम्मेदारी और निभा लें स्वेच्छा से निभाने के लिए इसको भी कर दें।
अच्छा। अच्छा, वो जिम्मेदारी निभाने के लिए आए कि हम इसको भी स्टेबल कर दें।
अब उसके बाद में जब छोटे की शादी हुई तो वो एक जज साहब की बेटी थी। जज साहब की बेटी को ये पसंद नहीं था कि भाई मेरे जो सास Sasur हैं वो मज़दूर कहलाएं और लोग मुझे हिकारत की नज़र से देखें। तो धीरे धीरे मतलब महीना डेढ़ महीना ही शादी को बीता होगा, अच्छी शादी की उन्होंने, जी भर के की, लेकिन उनको ये पसंद नहीं आया कि सुबह साइकिल पे थैला लटका के और मेरा Sasur कहीं काम करने के लिए जाए।
चलता रहा ऐसे ही एक डेढ़ महीना और
तो फिर ये उम्र तो उनके काम करने की भी नहीं थी, बहू उनकी सेवा करती ना वो काम करते।
नहीं थी। नहीं, वो ऐसा कुछ नहीं हुआ। बेटे ने भी ये नहीं कहा कि आप घर बैठो, अब हम अच्छा खासा कमा रहे हैं, आपने हमें पढ़ा लिखा दिया। वो लगातार काम कर रहे थे और वो करते ये थे कि उनके जहाँ वो रह रहे थे वहाँ से कुछ ही नज़दीक पे, थोड़ी सी दूर पे रेलवे स्टेशन था और वहाँ से वो ट्रेन पकड़ के किसी दूसरी जगह पे जाते थे काम करने के लिए, तो वहाँ साइकिल खड़ी करते थे। और इसी तरह से बस सुनते रहे जो भी जज साहब की बेटी कहती रही कि चलो समय काटना है। अब उन्होंने एक दो बार कोशिश की कि बड़े के पास चले जाएं, लेकिन उसको भी अब आदत नहीं रही थी उनको रखने की। उसने कहा हमारे तो बच्चे हो गए, अब हमारे पास मम्मी जगह नहीं है, कहाँ रखेंगे आपको, आप उसी के पास रहो, अभी तो उसके बच्चे भी नहीं हैं।
यानी उन माता पिता के लिए जगह नहीं थी जो माता पिता औलाद को पढ़ाते हैं, लिखाते हैं और जीवन भर उनके लिए संघर्ष करते हैं। और बड़ी बात यह है उनको मकान भी बनाकर देते हैं, छत उनकी, मकान उनकी, पैसा उनका, वह परवरिश, उनकी परवरिश की बदौलत वह इन पदों पर पहुंचे और माँ बाप को रखने के लिए जगह नहीं थी।
हाँ, उनके लिए जगह नहीं थी, तो वो मजबूरी में उसके पास रह रहे थे। अच्छा, थोड़ी टेंशन भी रही होगी। ऐसे में ही एक दिन वो साइकिल पे जा रहे थे और जाने के बाद में साइकिल उन्होंने खड़ी की स्टैंड पे और जैसी ट्रेन में बैठने जा रहे थे, पता नहीं उनको चक्कर आया, क्या हुआ कि उनका हाथ जो है सीधा वो ट्रेन से टकरा, ट्रेन चल रही थी और उससे वो टकरा गए। और टकराने के बाद में वो टूटा तो है नहीं हाथ, लेकिन वो यहाँ से उतर गया और उतरने के बाद में वो लटक गया। वो आज भी लटका हुआ है। वो उस हाथ को ऐसे उठा के रखते हैं, ऐसे ही उठा के, उस हाथ से कुछ कर नहीं सकते। उसका इलाज भी शायद हुआ नहीं हुआ, ये तो वो मना नहीं करते, अपने बेटों को दोष भी नहीं देते। बस वो कह रहे जी बस मेरी किस्मत थी, ऐसे ही रहना था ये हाथ।
वृद्धाश्रम वे लोग कैसे पहुंचे?
देखिए, जब वो बहुत ज़्यादा परेशान हो गए कि रोटी के भी उनको एकदम से बिल्कुल, मतलब रोटी को भी कोई नहीं पूछ रहा था और ऊपर से ताने दिए जा रहे थे बार-बार कि तुम यहाँ से निकलो, कहीं और रह लो, मजदूरी करो, तुम तो कमा रहे हो, कमा के कहीं और रहो, जज साहब की हमारी बेइज्जती हो रही है, मेरे पापा ही आएंगे तो क्या कहेंगे कि तुम्हारा Sasur मजदूरी कर रहा है, थैला टांग के जाता है साइकिल पे। तो उन्होंने ऐसे
ये बात जब रिश्ता ये तय किया होगा तब मालूम नहीं थी?
बिल्कुल सब पता था, सब पता था। दोनों ही एक ही कम्युनिटी से हैं, एक ही बिरादरी से हैं, ऐसा भी नहीं है। और सब जानते हैं कि भाई ये पैतृक व्यवसाय है, तो उसको मैं तो व्यवसाय ही कहती हूँ, मैं उसे कोई बुरे हे दृष्टि से नहीं देखती। तो ऐसे में किसी ने कोई काम वाली उनके जज साहब के घर, मतलब बेटी जो है उनकी बहू, उसके घर में आती थी एक काम वाली भी, तो उसने बताया कि जी इससे तो अच्छा अम्मा जी आप वहाँ एक वृद्धाश्रम का नाम दिया कि वहाँ चले जाओ और वहाँ पैसा वैसा नहीं देना पड़ेगा क्योंकि मेरी जानने वाली है, मैं उसे कह दूँगी, आप उसे रह लेना। तो बस उन्होंने एक दिन जैसे झोले पे उठाया, ऐसी साइकिल उठाई और अपने चल दिए वो। <clears throat> तो लेकिन वो भी चल दी साथ में इनकी बीवी। तो तब देखिए बहू कहती है कि आप कहाँ जा रही हैं? तो बोली मैं तो इनके साथ जा रही। बोले आप क्यों जा रही हैं, आपको थोड़ी मैं मना कर रही हूँ, आप रहो यहीं पे ही, और अब पापा के बस की नहीं है कुछ भी काम करना तो ये चले जाएंगे वृद्धाश्रम।
तो उनका जवाब ये था कि जब मैंने सुख के दिन इनके साथ काटे तो दुख के भी इनके साथ काटूँगी। आज इनको ज़रूरत है मेरी, <clears throat> इनको ये अपने से बाथरूम ठीक से नहीं जा सकते, ये अपने से नहा नहीं सकते, खाना नहीं खा सकते, सीधा हाथ है और लगातार उसको उठा के भी रखना है, करना भी है उससे काम भी, तो मैं तो इन्हीं के साथ रहूँगी।
अच्छा, सास को क्यों वो जज साहब की बेटी रखना चाहती थी?
यही होगा कि आगे बाल बच्चे भी होने और घर का कुछ भी तो काम करती होंगी, रोटी वोटी वो बनाती थी और झाड़ू पोछे के लिए आती थी, लेकिन खाना वाना बनाती थी वो और घर के सारे काम करती थी, क्योंकि वो तो बड़े घर की बेटी है तो वो तो बिस्तर पर बैठी रहती थी।
लेकिन नौकरानी उसको सास के रूप में चाहिए।
अब उनको रहना होगा। सास के रूप में एक नौकरानी चाहिए थी, वो रह जाए और ससुर चूँकि अपाहिज हो गए तो वो चले जाएं जिन्होंने सारी ज़िंदगी कमा के दिया। और मैं <clears throat> आपको बताऊं नितिन जी, जिस समय मैंने उनसे ये बात की तो वो महिले महिला जो थी उन्होंने थोड़ा सा, जैसी उनकी आदत थी कि वो पर्दा रखती थी हल्का सा माथे तक, घूंघट उन्होंने डाला हुआ था, तो मैंने उनका अपनी तरफ मुँह करा और मैंने कहा कि बहन जी आप तो अच्छा जीवन गुजार सकती थी। तो उनकी आंखों में आंसू भर आए और उन्होंने बस ये कहा कि <clears throat> अच्छा बुरा वक्त तो इनके साथ काटा, बुरा भी बहुत काटा, जब ब्याह के आई तो कुछ नहीं था, कच्चा कोठरी थी, एक एक छप्पर था और उसमें रही। इन्होंने मेहनत मजदूरी करके हमें यहाँ ले आए, अपना गांव छोड़ा, घर छोड़ा, यहाँ ले आए हमें, यहाँ कुछ दिन हम किराए पर रहे, फिर अपना घर बनाया बड़े बेटे के लिए, छोटे अपने लिए नहीं बनाया कुछ भी।
जी।
ये सोचा हमारी संपत्ति तो हमारे दोनों बेटे हैं, इन्हीं के साथ किसी के भी साथ साथ समय काट लेंगे। और हमें क्या पता था कि भाई हमारी संपत्ति तो हम खुद ही एक दूसरे की संपत्ति हैं, अब जो कुछ भी एक दूसरे का सहारा है, हम जो कुछ भी कर सकते हैं। अब बस मैं ये चाहती हूँ, जो उस महिला ने कहा वो मैं कभी नहीं भूलती। मैंने कहा कि मैं ये चाहती हूँ कि मुझसे पहले ये चले जाएं दुनिया से, क्योंकि मेरे बाद इनकी कोई करने वाला नहीं है, इन्हें कोई ना कोई चाहिए कि जो इनकी सेवा करे।
तो वृद्धाश्रम में रहकर भी उन्होंने उनकी सेवा की।
हाँ, भाई हाथ से वो कुछ कर नहीं सकते हैं काम, और खाना खाने में उनको उल्टे हाथ से आदत नहीं पड़ रही है, सीधे हाथ को कर नहीं सकते हैं कुछ भी, कपड़े पहनने में उनको दिक्कत है, नहाने में उनको दिक्कत है, ये सारे काम वो कराती हैं। मैं कहती हूँ कि शायद भगवान ने उनको पत्नी के रूप में ये शिव पार्वती जैसा एक जोड़ा दिया कि जो उनकी आज सेवा कर रही है, वो अच्छे हैं बुरे हैं जो भी हैं, क्योंकि यहाँ भी बहुत लोग जान गए हैं अब हमें कि वो कौन है, तो वो हमें फ़ोन पे भी लगातार डांट रहे हैं कि तुम हमारी बेइज्जती कर रहे हो, ऐसा कर रहे हो, तुम यहाँ से भी चले जाओ।
यानी वो वृद्धाश्रम में रह रहे हैं तो उसमें भी उनकी इज्जत प्रभावित होती है।
हाँ, बेइज्जती प्रभावित हो रही है। और फिर काफ़ी समय बाद मैंने एक बार और मिलने की कोशिश की तो मुझे पता लगा कि वो यहाँ से तो चले गए, उसके बाद तो मुझे ये नहीं पता है। लेकिन मैं मुझे आज तक भी इस पूरे प्रकरण में ये बात समझ में नहीं आई कि वो कैसे माता पिता हैं, उन्होंने क्या संस्कार दिए अपनी बेटी को। तुम जानबूझ के उस घर में दे रहे हो इसलिए कि वो बेटा वेल एजुकेटेड है, अच्छी पोस्टेड है, वेल पोस्टेड है, तो उसके माँ बाप को एक्सेप्ट नहीं करेंगे आप।
वो क्या हैं जिन्होंने जन्म दिया, जिन्होंने यहाँ तक पहुँचा दिया, आज उनका कोई सम्मान नहीं, कोई वो नहीं, उन्हें निकाल के बाहर कर दो। पता नहीं हम कौन सी संस्कृति में जी रहे हैं, किस जगह जी रहे हैं।
अच्छा मैम, लेखक के तौर पर मैंने बहुत सारी कहानियाँ लिखी हैं और कई इस तरह के सामाजिक जि, जिस तरह का ये किस्सा है, बहुत ऐसे किस्से सामने आते रहे। लेकिन वाकई जब इस तरह की चीज़ें मेरे भी सामने आती हैं और मैं सुनता हूँ और कहानी के तौर पर उनको लेते हैं, बड़ा अफसोस होता है। जब आपको पहली बार यह मालूम चला कि यह जो बुज़ुर्ग दंपत्ति हैं और इनकी जो पुत्र वधू हैं वह जज साहब की बेटी हैं, तो आपको सुनकर कैसा लगा? कभी सोचा था आपने भी कि इस तरह का भी कभी ज़िंदगी में एक मामला सामने आएगा?
नहीं, मैंने ये तो मुझे बड़ा अच्छा लगा जब उन्होंने मुझे बताया कि मेरे एक बहू जज की बेटी है, तो मुझे उन पर गर्व हुआ, दोनों दंपत्ति पर गर्व हुआ कि इन्होंने किस बदहाली से निकल के अपने बच्चों को कहाँ खड़ा किया। पता नहीं कितने वक्त भूखे रहे होंगे, कभी शाम का नहीं खाया होगा, कभी सुबह का ना खाया होगा, किसी दिन काम मिला, किसी दिन नहीं मिला। वो चिनाई का काम करते हैं, तो अ, कैसे इन्होंने बच्चों को इतनी अच्छी शिक्षा दी होगी, संस्कार भी दिए होंगे ताकि वो बच्चे पढ़े।
जी जी।
ऐसा नहीं कोशिश की कि अपने साथ ही मजदूरी में लगा लें। मैं देखती हूँ लोगों को कि अपने साथ ही बच्चा नहीं पढ़ रहा, चलो भाई तू भी हमारे साथ मजदूरी कर, लेकिन मजदूरी में नहीं लगाया। बेटा बेटा लोग करते हैं, क्यों करते हैं कि हमें अग्नि देगा, बस इसलिए, इसलिए नहीं कि बुढ़ापे में जो हमारे हाथ पैर थक जाएं वो हमारी सेवा करे या हमें रोटी दे, या हो सकता है हमारे बस की चलना फिरना ना हो तो हमारी दो टहल कर दे। तो अगर ऐ-, ऐसे ही औलाद है।
यहाँ तो एक एक क्या दो, दोनों ही बेटे साथ छोड़ दिए।
और ऐसे दोनों बेटे, दोनों बेटे, बड़े बेटे ने मना कर दिया कि अब मुझे आदत नहीं रही और मेरे बच्चे भी हैं, हमारे पास जगह नहीं रही। यानी मकान में जगह होना, जिस बाप ने बना के दिया मकान दोनों बच्चों को, उसमें अब उनके लिए जगह नहीं थी।
वैसे जगह मकान में होनी चाहिए व्यक्ति के लिए, दिल में होनी चाहिए?
मैं तो मानती हूँ दिल में होनी चाहिए कि मैंने ऐसे भी घर देखे हैं कि जहाँ एक कमरा है और उसमें सब लोग रह रहे हैं और बहुत प्रेम से रह रहे हैं, माता पिता का बड़ा सम्मान है। अ, लेकिन अगर ऐसे ही लोग हैं तो ना उनके दिल में जगह होनी चाहिए, है तो दिल में तो है ही नहीं, लेकिन ऐसे लोगों को घर में भी नहीं है। और मैं तमाम लोगों को भी ये कहना चाहती हूँ, अपने जैसी उम्र के, मेरी जैसी उम्र की महिलाएं हो, इनके वो पति हैं साथ में, कि मैं ये ज़रूर कहना चाहती हूँ कि अपने जीते जी जो भी आपके पास संपत्ति है, चाहे वो आपके पास एक टूटी फूटी झोपड़ी क्यों ना हो, वो अपने नाम रखें। आप वसीयत कर दें कि मरने के बाद इनकी, लेकिन उससे पहले हमारी रहेगी, ताकि उस लालच में वो वहाँ रहें, आपकी सेवा भी कर दें या ना भी रहें, वो कहीं बाहर भी जॉब कर सकते हैं।
हाँ ठीक है, यदि रिश्ते स्वार्थ स्वार्थपूर्ण हैं तो फिर बेहतर है ये लालच का एक उनको वो देना।
हाँ, ये वो देना बहुत ज़रूरी है। जो हमें माँ बाप इतना बड़ा कर रहे हैं, जो हमारे लिए सब कुछ हैं, कहते हैं हमारे यहाँ तो कि देवतुल्य होते हैं माता पिता, तो उनका देवत्व हम बनाए रखें तो बेहतर होगा कि यही कि हम भी थोड़े स्वार्थी हो जाएं, माता पिता भी थोड़े स्वार्थी हो जाएं।
जी। दोस्तों, अफसोस होता है, हैरानी होती है। जरा सोचिए उन माता पिता पर क्या बीतती होगी जिन्होंने पूरी ज़िंदगी अपनी संतान को किसी काबिल बनाने में लगा दी।
और हैरानी इस बात पर भी होती है कि जो जज साहब की लड़की हैं उन्होंने कौन से संस्कार लिए होंगे, और फिर लोग यह क्यों भूल जाते हैं कि एक दिन वह भी इस अवस्था में उनको भी आना है, और हो सकता है ईश्वर ना करे उनको भी कल ऐसे ही दोराहे पर उनकी ज़िंदगी आकर खड़ी हो जाए और उनकी स्थिति इनसे भी ज़्यादा ख़राब ना हो जाए। और ज़रूर यह सोचना चाहिए हर उस संतान को कि माता-पिता से बड़ी शक्ति उनके लिए कुछ कोई कोई नहीं होता। इसके अलावा माता-पिता से बड़ी दौलत उनके लिए कोई नहीं होती। और ऐसे वक्त में जब माता-पिता को संतान की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है, ऐसे पित-, ऐसे वक्त में वो लोग साथ छोड़ देते हैं। ऐसा ना हो कि हम जिन, जिस राह पर ऐसी पीढ़ियाँ निकल रही हैं, आने वाली संतान के लिए ऐसे रास्ते खोल दें कि वह, वह भी उनको इसी तरीके के रास्ते वृद्धाश्रम के दिखाने लगे। दोस्तों, इस वीडियो पर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में आप भी अपनी राय ज़रूर दीजिए।